दोस्तों फाइनली दो हजार चूविस की वनप दबिगेश्ट फिल्म कंगवा का ट्रेलर रिलीज हो चुका और इस ट्रेलर को अगर एक वड में रिव्यू किया जाए तीट से ब्लोकबश्टर मटेरियल ज्या दोस्तों कंगवा फिल्म का जब से अनॉसमेंट हुआ है तब स ओडियन्स की उमीदे हैं वो काफी ज़्यादा बढ़ चुकी थी और कहीं न कहीं मेकर्स को भी यह पता था कि भाईया अपनी फिल्म इस साल की वनप दो मोश्ट आविटेट पेन इंडिया फिल्म है और लोगों को टीजर इतना पसंद आया था तो अपने को ट्रेलर अच् बताई है भाई मज़े आ जाते हैं मतलब कि सूरिया का केरेक्टर उनके करियर का अब तक का बेश्ट केरेक्टर होने वाला है ट्रेलर देखकर तो यही लग रहा है साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर लोड बोबी देवल एक बार फिर से विलन के रोल में नजर आने वाले है और यहाँ पर लोड बोबी देवल का जो लुक है जिस तरह का उन्हें गेट अप दिया है फार दिया भाई बोबी देवल एनिमल के बाद एक बार फिर से ओडियन्स का दिल जीतने वाले हैं हलाकि यहाँ पर स्क्रीन पर बोबी देवल और सूरिया की बीच की जो और विज्वल इतने सांदार रजर आ रहा है तो इस फिल्म को जब बड़े पर देखेंगे तो यह विज्वल पूरी तरह से होलिवोड की फिल देने वाले हैं तो यहाँ पर बेग्राउंड म्यूजिक से लगा कर विज्वल हर कुछ ट्रेलर में काफी दमदार लग रहा है और जिससे देखकर एक बात तो पता चल जाती कि वह यह इंडिया में कोई अच्छा कंटेंड सही से इस साल निकाल रहा है तो वह है साउथ सिनमा मतलब कि इस साल ओल्रेडी कलकी जैसी एक ओल्टाइम ब्लोगबश्टर साउथ ने दी है और ऐसा लगता है कि कलकी के बात कं इंडिया मार्केट में धमाका करने वाली हैं दोस्तो मुझे एसा लगता है कि कंगवा के बात सूरिया एक और बड़े पेन इंडिया सुपरिश्टार बनने वाले हैं ओल्रेडी सूरिया की जो फेन फोलोईंग ये नौर्थ इंडिया में काफी अच्छी है क्योंकि उनके ज्यादा पसंद किया है जैसे की सुराराय पोत्रू हो गई जे भीम हो गई और विक्रम में उनका केमियो तो हर किसी को याद है तो दोस्तो फिल्म रेलीज होने जा रही है 10 अक्टूबर को और मैं तो इस फिल्म को फर्स्ट डे फर्स्ट सो देखने जाऊंगा क्योंकि ट् प्याल रखे अपना और अपने माता पिता का जे हिंद वंदे मातरम